हलो माइ बीटिफुल सोल सर कम बैक तो मै चैनल टारो विशिवी टिपर एट गाईस सीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बाल आये हैं तो गाईस पीस सब्सक्राइब मैं चैनल गाईस एक जनरल लीड पहुंचेंगे तब आपसे रिजुनेट करेगी और यह जो भी जॉडिक सायं के लिए है तो आपका जो भी जॉडिक सायं हुए रीडिंग भी आपसे माच जरूर करेगी गाईस लीडिंग मारेड अनमारेड मेल फीमिल कोई भी देख सकता है जेंडर स्पेसिफिक आपके फोकस कीजिएगा काई अपने परसिन की अनर्जी इस पर पहला मेशेज आया है आपके जो परसिन है वो आप दोनों के बीच में कुछ एनर्जी ऐसी फील कर रहे हैं कि आप दोनों ने अपने रास्ते बदल लिये ठीक है रास्ते बदल लिये हैं आप अपने कोई और पाथ चूज किया हुआ है और आपके परसिन ने कोई और पाथ चूज कर लिया है आप दोनों सेम पाथ पर नहीं चल रहे हैं इस वक्त में ठीक है ऐसा लग रहा है कि यह मैसेज है कि आप लोगों ने नई डाइरेक्शन चूज की है आपके परसन ने दूसरी डाइरेक्शन चूज की है और यह जो रास्ते हैं यह अलग-अलग दिशाओं में जाते हैं जहां यहां पर आप दोनों को मिलने का कोई रास्ता नजर या नहीं आ रहा है इस परसन की एनरजी में एक होप फील होती है कि आगे चलकर आपके साथ कोई चीज इस परसन को अभी जोडे हुए है और आगे जाकर कुछ चीज इस परसन को आपसे एक बार मिलवाईगी जरूर ऐस इस परसन का message आ रहा है मतलब राष्टे आप दोनों ने भले ही अलग अलग कर ली हैं लेकर इस परसन को ऐसा लगा है कि आप दोनों अलग नहीं हुए हैं ठीक है और कुछ चीजें हैं जो अभी आपको बान कर रखे हुए हैं और वो आगे जाकर आपको एक बार फिर इस परस आ रही है जहां पर आप दोनों बहुत जादा connected हो मतलब आप दोनों खयालों में एक दूसरे से काफी जादा connected नजार आ रही हो ठीक है जैसे dreams की जो energy होती है जैसे dreams में मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जो person है वो आपको connect करने की कोशिश करते हैं काफी कुछ बताने की कोश जोश करते हैं generally अगर कोई इंसान आपको dreams में लगातार बार बार दिख रहा है तो यह सी रही होता है क्योंकि आप उसके बारे में जादा सोचते हो बट अगर कोई इंसान आपको कभी कभी दिखता है dream में या फिर आप उसके बारे बिल्कुल नहीं सोच रहे हो फिर भी व आप दोनों काफी connect करते हो और इसलिए शायद आप लोगों को ऐसा लगता है कि आप दोनों जुड़े हुए हो अभी अलग नहीं हुए हो ठीके आपके directions भली अलग-अलग हैं बट यहां पर energy है जो आपको energy cord आप दोनों के बीच में strongly connected है जो अभी तक तूटी नहीं है यह आप यह नजर आता है यह person अपनी आपको आप में देखते हैं मतलब ऐसा देखते हैं कि यह जैसे है वैसे पिलकुल आप में देखते हैं उनको ऐसा लगता है कि आप उनहीं के तरीकी के इनसान हो ठीक है mirror image बनी हुए है guys जैसे आप आएनी में देखते हो ना खुद को तो कि दूसरे तरफ इस परसन को ऐसा लगता है अगर आप खड़े हो तो इस परसन को ऐसा लगता है आएने की दूसरे तरफ मैं ही हूँ ठीक है ना तो आप में इस परसन अपने आपको देखते हैं यह एनरजी यहाँ पर निकल कर आ रही है इनको ऐसा लगता है कि आप इनी के ज तरह ही काम करता है ठीक है और अगर आप किसी mirror soul के साथ हैं तो वो तो आपको exact वो चीज दिखाएगी जो आपके अंदर मौझूद है ठीक है बागी बहुत सारे लोग होते हैं जो आपको बहुत सारे चीज़े दिखाने की कोशिश करते हैं हमको असा लगता है कि वो चीज़े अशुड़ और आपके अंदर में सामने वाले के अंदर गलत है लेकिन वो चीज़ें जो आपको ट्रिगर हो रहे यह आपको वाले के अंदर नहीं आपके अंदर गलत होती है जिनको हम shadows बोलते हैं ठीक है तो कई वार आपको ऐसलता है सामने वाले इनसन बड़ा और तो इस परसन की आप एसी महसूस कर सकते हैं तो फोड़े थोड़े आप इनकी तरह हो उनका लगता है जयसे आप बहुत उडने का शॉक है तो इसessä परशन को भी बहुत उडने का शॉक है ठीक है अगर आप ग्रांडेड हैं तो इस से साम को भी आपने देखा ओगा की यो किसे भी, अगर आप में चृत努र को सकते हैं इस परसन को ऐसा भी लगता है कि जबसे आप इनकी life में आए हो आपने इंको बहुत target किया है अपने लगा तर इस परसन को hit किया है ऐसा таком जबसे आप इनकी life में आये हो, इसलिए शाय दिनोंने रास्ता बदला है, क्योंकि आप इनके ego पर वार करते हैं, या फिर आप इनको बहुत गंदा hit करते हैं, ठीक है? जैसे वह बंदूग होती न, ठीक है? उसकी बंदूग कोई सिर पर रखकर बैठा हो, मतलब कहने का यह है कि आप all time ready रहते हैं, कि आप यहां पर hit कर देंगे, यहां hit कर देंगे, मतलब कहने का यह है, यह message इस तरीके से आ रहा है, जैसे आप इस person के हर चीज के लिए react करने के हमेशे ready बैठे रहते हैं, कि इस person का कोई भी action हो, आप रियक्त करें, ठीके और आप जितनी बार भी react करते हैं, उतनी बार hit करते हैं इस person को, यह person की ego को hit करते हैं, इस person की गलत आदतों को hit करते हैं, उन को highlight करते हैं, जो भी है, बढ़ यहां पर यह नजर आता है, जैसे कि कहीं न कहीं अगर दिल की बात करें तो इस परसंट को आपका साथ चाहिए क्योंकि यहां पर टैलीपैथी नजार आ रही है ड्रीम्स के थूर कनेक्ट कर रहे हो तो इससे लग रहा है कि सोल लेवल पर एक दूसरे को समझते हो ठीकि दिमाग की बात करें तो इस परसंट को ऐसा लगता है कि आपके साथ रहना इंपॉसिबल है ठीकि अब कोई इंसान आपको लगातार टारगेट किये हुए है आप ही का पार्टनर अगर आपको बार बार टारगेट करता है तो आप उसके साथ कैसे खुश रहेंगे आप हमेशा उसको ब्लेम करेंगे गलत बोलेंगे या फिर आप उसको ऐसे समझेगे कि तो मुझे दुखी करता है ठीक है वो चीज़ पसंद नहीं आती इंसान को यही सेम चीज़ अगर आपका पार्टनर आपके साथ करेगा तो आप कहेंगे कि बहुत दुखी करता है ठीक है जो चीज़े मैं मना करता हूँ या करती हूँ यह वही करता है तो यह यहां पर energy feel हो रही है कि logically अगर इस connection में logics लगाए जाए तो कहने का मतलब यह है कि एक दूसरे के साथ रहना impossible है क्योंगी जब आप एक दूसरे को hit कर रहे हो आप एक दूसरे की बातों को ठाटते हो मानने की बज़ने की बज़कल देते हो ठीक है सामने वाले ने कुछ बोला आप दोनोंने बात को लेकर cancel out ुच ण। हम तुम्मारी ही नहीं मानगे है और हम तुम्मारी ही नहीं मानगे तो यहां पर जो energy feel हो रही है उससे यह नजर आता है जैसे जो आपके person का action होता है उसी तरीका का similar reaction आपकी तरफ से आजाता है इस person के प्रती ठीक है और reaction इस person को ऐसा लगता है कि अगर मेरा कोई action है तो reaction मेरे favor में होना चाहिए, आप reaction इस person के favor में नहीं देते हैं, इनके against में देते हैं तो यहाँ पर यह नजर आता है कि अगर कोई logical minded मतलब logical mind वाला व्यक्ति है या फर कोई logic से यहाँ पर यूज करे तो यह कहेगा कि इस व्यक्ति के साथ full life रहना impossible है ठीक है कि यहाँ पर तो हर दिन मतलब जैसे जगड़ा हो जाएगा fighting की energy लेकिन फिर बीस परसन को आप बहुत पसंदो फिर बीस परसन को आपसे मिलने का मान होता है फिर बीस परसन को आपको देखने का मान होता है फिर बीस connection में इस परसन को ऐसा लगता है कि इनको आपसे दूर नहीं जाना है यह connection ऐसा भी हो सकता है कि काफी toxic हो ठीक है जिस तरीकी की energy आई है यह connection toxic भी हो सकता है लेकि फिर भी आप जैसे लग रहा है कि आप connection में रहना चाहते हैं या आपको partner रहना चाहता है क्योंकि आप couple नजर आ रहा है इस connection में इस person को ऐसा लगता है कि आप दोन में patience की बहुत कमी है ठीक है या फिर इस person को आप में patience की बहुत कमी नजर आती है ठीक है जैसे कोई बात अगर आपके person आपसे बोलने की कोशिश कर रहे हैं तो आप patience के साथ सुनते नहीं है ठीक है या फिर आप उनकी बात पर patience के सा response नहीं करते हैं ठीक है उनकी बात को पूरी तरीके से ना सुनना ठीक है और पहले से ही response कर देना या पहले से ही react कर देना ऐसी energy आप लोगों की हो सकती है ऐसा इनको लगता है कि जब कोई इंसान आपके connection में logics का use कर रहा है इसका मतलब है कि ताली एक हाथ से बजी ही नहीं है ठीक है अगर कोई इंसान आपके साथ connection में पहले दिल से था और आप दोनों बहुत जादा दिल से एक दूसरे के साथ connected थे और suddenly आपके partner ने यहाँ पर logics लगाना use कर दिया मतलब logics लगाना start कर दिया इसका मतलब है कि ताली एक हाथ से नहीं बजी है ताली कहीं न कहीं दूसरे हाथ से भी बजी कहने का मतलब है कि आपका भी कुछ न कुछ ऐसा रहा है इस connection में या फिर आपने भी कुछ न कुछ ऐसा किया है जो इस person को मजबूर करता है logics लगाने के लिए ठीक है अगर आपका जो partner है वो आपके साथ बहुत जादा love connection में है और suddenly उसका behavior change हो रहा है ठीक है तो उसने कुछ न कुछ तो ऐसा आपके अंदर देखा है जो उसको लगा कि आपके अंदर वो चीज जो चाहता था वो आपके अंदर है नहीं या फिर आपके अंदर कुछ गल जाना उससे वो कभी नहीं भागेगा आप ये मिरी बात से अगर agree कर रहे हैं तो comment section में लिखिएगा अगर आप किसी चीज को 100% मन से accept करते हैं और चाहते हैं उस चीज से आप कभी नहीं भागेगे उसको आप पाना चाहेंगे ठीक है उसको आप अपनी life में पाना चाहेंग लेकिन अगर कोई चीज आपको ऐसा लगता है कि यह कमी है या पर यह चीज गलत है या फिर कोई आपके साथ logics उसको कमी नजर आ रही है जो चीज उसे नजसे कम नजर आ रही है है उसकना ऊपने जो किसी और में ढूननी कि उसको कोशिश करेगा ठीक है मतलब कहने का यह कि अगर कोई इंसान आपसे भाग रहा है, तो कुछ ना कुछ तो वो आप में कमी देख रहा है, तभी वो आपसे भाग रहा है, ठीक है, आप जैसे मैंने का, आप हिट करते हो, आप ego हिट करते हो, ego target करते हो, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हो, कुछ ऐसा बोल देते हो, जो नहीं पसंद आ रहा है या फिर कुछ ऐसी energy-free हुई थी जैसे आप दोनों एक जैसे ही हो तो दो लोग जब एक जैसे होते हैं तो मैंने हमेशा बता है कि connection में बहुत problem create होती है कई बार reading में आता है दो लोग एक जैसे दोनों लोग सीधे हैं अगर थीक है बहुत बोले बाले हैं तो दुनिया उनको कभी भी I don't know दुनिया कभी भी उनको छैंस सीधीन नीधिकि दोनों ही बहुत सीधे वहले बाले से लोग हैं अगर दोनों इस बहुत चतूर्ड किसम के लोग है ठीक है तो आपसी में एक दूसरे के साथ बहुत ज़ादा अच्छे से नहीं रह पाएंगे, ठीक है, तो एक इंसान थोड़ा सा अगर तेज है, तो एक इंसान, मतलब ठीक है, शांत है, कभी-कभी शांत है, कभी-कभी तेज है, तो मतलब थोड़ा सा बैलनस होना चाहिए है दो लोग एक ही जैसी एनर्जी में operate करें कि बहुत जादा एक जैसी एनर्जी हो बिलकुल एक ताइम पर एक ही जैसे react करना तो वहां पर बहुत प्रॉब्लम करेट होती हुआ कि समझाने वाला कोई नहीं होगा लोगो react करने वाले मौझूद है तो यहां पर यह नजार आता ह है जिनको लगा कि आपसे बहतर की तलाश में अगर यह निकले हैं तो मतलब कुछ इनको आपके अंदर कमी नजर आई है कुछ ऐसा message यहां पर मिल रहा है इस परसन की तरफ से अधर्वाइस कोई इंसान आप किससे आपसे क्यों ही भागेगा यह कुछ तो कारण हमेशा ही हो होते हैं लेकिन कुछ लोग के कारण ऐसे होते हैं कि आपके ही पार्टनर को आपसे बहतर की तलाश थी ठीक है यहां पर यह नजर आ रहा है एक यहां पर लाइन चैनल हुई कई बार लोग बहतर की तलाश में बहतरीन को गवा देते हैं अगर आपको कभी ऐसा लगी कि सामने वाला व्यक्ति 100% मेरे साब से पॉफेक्ट नहीं तो अपने आपको भी आएने के सामने खड़ा करके इनसान को देखना चाहिए कि क्या मैं 100% पॉफेक्ट हूँ अगर उसके मन में ये जवाब आजाए कि हाँ मैं 100% पॉफेक्ट हूँ तो बिलकुल आप सामने वाले को जच करिए कि यस मुझे मैं 100% पॉफेक्ट हूँ तो मुझे 100% पॉफेक्ट रेक्ती चाहिए लेकिन अगर आपके अंदर आपको ऐसा महसूस होता है कि कमिया है तो आपको भी सामने वाले की कमियों में ज़्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए अगर आप पॉफेक्ट की तलाश में निकले हैं तो जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि श्रीहरी की बात यहां पर हमेशा लागू होती कि जो चीज तुम दूसरों में देखना चाहते हो पहले वो तुम खुद से तो लेका रहा हो तुम ऐसा लगता है कि तुम 100% पॉफेक्ट हो तो तुम 100% पॉफेक्ट की तलाश में निकलो तुम्हें जरूर मिलेगा क्योंकि तुमने अपने उपर पॉफेक्शन पर काम किया है लेकिन जब तुम्हारे अंदर नहीं और तुम निकले हो 100% perfect रेक्टी के साथ रहने के लिए तुम्हारे अंदर perfection नहीं है तुम 100% perfect रेक्टी के साथ रहने ही पाओगे क्योंकि उसको इतनी perfection की आहदत है तो तुम्हे तो इतनी आती ही नहीं है तो जब आप किसी को तलाश करने निकल रहे हो तो खुद को देखकर भी निकलो पहले कि मैं किस level पर हूँ अभी अपना level बढ़ा लो फिर तुम जैसा चाहो वैसा पा सकते हो आपकी जो person है इन्होंने बतला जिसे काफी साहे लोग की energy है ये कि आपकी जो person इन्हों अपने राष्टा बतला है आपसे ठीक है कुछ आप में कमी इस person को definitely नजर आई है ठीक है तो आपकी जो person की energy में नजर आता है कि इनको ये भी देखना चाहिए था कि क्या ये 100% सारी कमियों के मतलब इनके क्योंकि perfect reality के साथ perfect reality ही रह सकता है क्योंकि उसके perfection को match करने के लिए आपको perfect होना काफी जरूरी है otherwise आपके अंदर compatibility नहीं आईए और आपका confidence zero पर जाएगा बार बार क्योंकि वो तो बहुत perfect है आप अपने आपको कभी कहीं न कहीं समझेंगे कि मैं perfect नहीं हूँ या मैं deserve न कामने वाले को judge करना बजाए इसके कि आप उसका confidence boost up करें आप उसको judge कर रहे हैं कांट से देखेंगे काइस please guide किजे angels में reviews के partners की current feelings में reviews को लेकर क्या है हुआ हुआ है क्या सोच रहे आपकी person आपकी person आपको काफी spiritual देख रहे है इस वक्त में और आपकी तरफ इस person का तो एक ही काम रहता है ठीक है night of cup समेशन आ ही जाता है connection में अगर जाना है तो फिर सीधे चले ही जाओ ठीक है पीछे पलटने का कोई मतलब होता नहीं है वैसे ठीक है लेकिन यहां पर यह नजर आता है कि लोग trial लेने जाते हैं ठीक है हर इंसान माफ करते है ऐसा जरूरी भी तो नहीं है जैसे कुछ लोग के partner यहां पर trial लेने जाते हैं उनको आपकी existence समझ में नहीं आती है तो वो दूसरी तरफ trial लेने जाते हैं और जब उन्हें लगने लगता है कि वो किसी और तरफ किसी और तरफ उनकी वो energy और जैसे जै है ऐसा जरूरी भी तो नहीं है ठीक है आपकी कितने chances आपको मिलते हैं यहां पर यह नजर आता है कि कुछ लोग के partner उनकी life में वापस आना चाहते हैं ठीक है और बहुत लंबे time से resist कर रहे थे यह डोपने की कोशिश करता है इंसान ego कहता है कि अभी तो भागे थे अब बा अजर आता है कि आना चाहते हैं ठीक है ना अब ब्रास्ता बदले चाया जो बदले ठीक है लेकिन अगर आपकी तरफ इस person की खुशी है तो यह आपकी तरफ देखेंगे ही देखेंगे ठीक है अंत में जहां पर इंसान की खुशी है वह वहीं भागता है इंसान पूरी life को compromise कोई करके ले जाए ठीक है बहुत मुश्किल है कि कोई पूरी life को compromise कर ले जाए कुछ लोगों के partner तो जैसे marriage के वारे में भी सोचते हैं ठीक है जो 100% sure हो जाते मैंने अभी बोला ना इंसान आपसे भागता तभी यह जब उसे आपके अंदर कोई कमी नजर आ रही है और उस रख सकते हैं तो आपसे नहीं भागे руки नहींब हो 100% स्टाइब wanna बहुता बहुता भागता वह इनसान है जिसके मन में यह है कि मुझे असकी बिसकंटे हूं और अब यह वापस आना चाहते हैं, अब ट्राइल लेकर तो आ जाएंगा, अब इगो भी टूटेगा और माफी भी मांगनी पड़ेगी, अब कोई यारेंटी भी नहीं है कि यहां से माफी मिल भी जाएगी, तो अब क्या होता है न, कि इंसान फस्ता है, two of pentacles, जाओं या ना जाओं, जाओं चला जाओं, एक बार दिल पर पत्थर रखकर चला जाता हूं या चली जाती हूं, ठीक है, जादर से जादर क्या होगा, इंसान मना कर देगा सामने वाला, ठीक है, तो यह यह आपके person सोचते बहुत लंबे टाइम से रजिस्ट कर रहा था, लेकिन आना चाहता है, सब कुछ बनाना भी चाहता है, जो बेवारा है, लेकिन अब यह इस person की energy में नजर आता है, कि क्या, आपका, मतलब आपका फैसला क्या होगा, ठीक है, एक्शन तो आपके person ने ले लिया, ठीक है, अब परिके से माफ भी तो नहीं कर सकता है, कि आपका trial माफ कर दे, ठीक है, यह कोई छोटी चीज नहीं है, तो मैं हमेशा ही अपके reading में आपके viewers से हमेशा ही मैंने जो भी energy's read की, अभी तक मैंने हमेशा ही एक चीज गाइद की है, कि जो चीज आपको 100% मन से आ रही हो, उसी ची करो, जब आप उसको heal कर लो, उसके बाद jump करो, ठीक है, या फिर उसको बाद किसी को हाँ बोलो, क्योंकि अगर आपके अंदर issue है, तो आप connection में आगे पढ़ने के बाद फिर उस issue को जब भी वो आएगा, hit होगा, तो surface आएगा, तो फिर आप फिर आप अपनी इस्तिती वह हैं, लेकिन करिए वही जो 100% आ रहा हो मन से, अगर 60-70 पर हैं, आप 40-50 पर हैं, किन्तु परंतु लगता है आपके मन में, आप भरोसा नहीं करते हैं, आपको ऐसा लगता है कि, कि इन्होंने ऐसा किया, यह दुबारा ऐसा करेंगे, डरते हैं, आप fear के issues आ रहे हैं, फिर ऐ इसे connection में तुरंट से जंप नहीं करना चाहिए, अपना time लीजिए, heal कीजिए, पहले खुद को prepare कीजिए, उसके बाद अगर अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, यही इंसान ठीक है, तन जाकर आप किसी connection में आप जाहिए, चाहे X हो, चाहे new हो, चाहे जो भी हो, ठीक है, तो partner तो आपको कभी भी lot आएगा, लेकिन क्या guarantee है कि तिकेगा, ठीक है, क्योंकि आपके partner से problem नहीं है, problem आपके connection में issues में है, ठीक है, जो आपके अंदर और आपके partner के अंदर है, जब वो heal होंगे, तो connection आपका long term पर बढ़िया चलेगा, और जिनके भी connection में उनको ऐसा अगर उनके मन में surety नहीं है, उनके मन में move on आता है, तो बिलकुल आप move on कीजिए, लेकिन कीजिए वही जो आपके intuitions काइट कर रहे हैं, अपने intuitions के against जाकर काम ना कीजिएगा, ठीक है, कोई भी, जो भी मेरे viewers साथ है, किसी obsession में, किसी जुनूर में, किसी पागलपन में, कि मुझे तो यही चाहिए, यही अच्छा है, ऐसे कभी भी काम लाइफ में नहीं करने चाहिए, नहीं ऐसा decision लेने चाहिए, अपनी लाइफ के साथ कभी भी खेलना नहीं चाहिए, ठीक है, मैं इसे comments पढ़ती हूँ, इसलिए मैं इस तरीके से guide करती हूँ, यहाँ पर यह म अपनी तरफ से ट्राइल लेते हैं, यह वहाँ भी ट्राइल लेकर आगा है, यह दुबारा आपकी तरफ आकर ट्राइल करना चाहते हैं, यह energy है guys, as it is यही energy है, अलफाबेट्स लेगा हूँ 6, 9, 69 7 7, j, o, r, u, w, h, m, g 7, 1, 7, s, m, s, m, s, j message, ms, g, message, ms, g, message, यहाँ j, o, r, u, j, o, r, u, j, oru लिखा है, okay दब्लू ई वी यहां ओ एच है ओ एकस वाई 6789 ओके यहां पर एक और लेटर बन रहा है आर यू और एच रूः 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 आप इस परसन की रूः में बसे हुए हैं ठीके वी माने हम, मैसज, MSG मैसज है यहां पर ओके यह निकल कर आया है गाईस, I hope आपको यह रीडिंग परसंद आई हो, रीडिंग परसंद आई तो गाईस प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहरी बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें, थैंक्यू गाईस